हेलो गाइस, तो कैसे आप सब, क्या हाल है आप सबके? आशा करता हूँ आप और आपके पेट्स हेल्दी होंगे। दोस्तों आज की ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। आपके पास पेट है या लेने वाले हो तो और ज़्यादा काम आने वाली है। ये वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलती रहेंगी। लाइक अभी कर दीजिए वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं। Number one, you live in a small size house. अगर आप एक स्मॉल साइज़ के हाउस में रहते हो और अगर आप डॉग लेने वाले हो तो ये आपकी एक बड़ी मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि बिग साइज़ के डॉग ब्रीड को फ्रीली मूविंग स्पेस चाहिए होती है। और अगर आपका रूम वन रूम हो या सिर्फ टू रूम हो तो स्मॉल साइज़ के डॉग ब्रीड को भी रखने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपके फैमिली मेम्बर ज़्यादा है और ऊपर से आप डॉग ला रहे हो तो, वरना काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स को आपको फेस करना पड़ेगा। Number two, if you are lazy. अगर आप डॉग लाने की सोच रहे हो और आप काफ़ी ज़्यादा लेज़ी हो तो आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको ये लेज़ीनेस दूर करनी पड़ सकती है। डॉग ब्रीड को प्रॉपर वॉकिंग की ज़रूरत होती है। जब भी उसको पू या पी करने जाना हो तो आपको उसे ले जाना होगा। उस वक्त आप आलस नहीं दिखा सकते, उसको टाइम टू टाइम खाना देना होगा। ऐसे ही कई छोटी-छोटी चीज़ें आ जाती हैं। तो अगर आप एक आलसी या फिर लेज़ी इंसान हो जिसे काम करना बिल्कुल पसंद नहीं, जो अपने काम भी रहने देता है, तो इस मामले में आप डॉग ब्रीड के साथ ना जाएं। Number three, skipping vet visit. ये दोनों के लिए अगर आपके पास पपी है या फिर ला रहे हो तो ये चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है कि डॉग की वैक्सीनेशन, डीवॉर्मिंग कंप्लीट करानी है। अगर आप ऑलरेडी एक ओनर हो तो उसे रेगुलर वेट चेकअप के लिए ज़रूर से ले जाएं, क्योंकि इससे काफ़ी सारी जो प्रॉब्लम्स होने वाली हो सकती है आपके डॉग ब्रीड को, उनका क्योर पहले ही हो जाएगा। Number four, money problems. Dog breed लाने के बाद या लाने से पहले ही आपको मनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती है। अगर आपने इनफ मनी सेव नहीं किया हो तो डॉग ब्रीड लाने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। उसे लाने के बाद उसका जो फूड होगा, उसके लिए टॉयज़ लाओगे कभी, उसकी वैक्सीनेशन, डीवॉर्मिंग, वेट का खर्चा, ऐसे छोटे-छोटे काफ़ी सारे खर्चे आ सकते हैं। तो इस मामले में अगर आपके पास इनफ मनी नहीं है और आप ज़्यादातर मनी सेव ही रखते हो और खर्चते नहीं हो तो आपको डॉग ब्रीड के साथ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि डॉग ब्रीड को परचेस करने से लेके उसको एडॉप्ट करने के बाद उसकी छोटी से छोटी चीज़ के लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं। तो अगर आप पहले से सेव कर रहे हो मनी तो चलेगा, लेकिन आप पैसे नहीं है, आप सिर्फ एडॉप्ट करने के लिए पैसे लिए और उन पैसों से ख़रीद लिया और अब आपके पास फूड या वैक्सीनेशन के पैसे नहीं होंगे, तो इसके चलते डॉग ब्रीड को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इवन उनको काफ़ी बड़ी-बड़ी डिजीज़ हो सकती है और उसमें ज़्यादा पैसे जा सकते हैं आपके। तो आपके पास मनी की प्रॉब्लम हो तो पहले एक साथ अच्छे से आराम से कलेक्ट कर लीजिए, इनफ मनी होगा तो ही आप उसे बाय कीजिए। Selecting wrong dog breed.
काफ़ी सारे न्यू ओनर्स में ये प्रॉब्लम देखी जाती है कि वो एक गलत dog ब्रीड सिलेक्ट कर लेते हैं किसी और को देख के, जैसे कि कोई स्ट्रॉन्ग dog ब्रीड देख लिया, लार्ज साइज़ का देख लिया, हालांकि उनका अपार्टमेंट में रहते हैं और लार्ज साइज़ के dog ब्रीड रख नहीं सकते, तो भी किसी ना किसी को देख के वो एडॉप्ट कर लेते हैं। तो ये गलती बिल्कुल ना करें। याद रहे, जो dog ब्रीड आपके हिसाब से सही रहेगी वही आप सिलेक्ट कीजिए। अगर आपको जानना है कि किस तरह से dog ब्रीड को सिलेक्ट करना चाहिए तो ऊपर I card में आपको वीडियो मिल जाएगी। नेक्स्ट, शेडिंग प्रॉब्लम्स। अगर आप ऐसे एक ओनर हो जिन्हें शेडिंग बिल्कुल पसंद नहीं है, शेडिंग वाले dog ब्रीड यानी जिनके हेयर्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, जैसे कि मैं बता दूं गोल्डन रिट्रीवर हो गया, लैब्राडोर रिट्रीवर हो गया, ऐसे कई सारे dog ब्रीड है जिनके हेयर्स ज़्यादातर आपको घर में देखने को मिल सकते हैं और शेडिंग सीज़न में काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो अगर आपको हेयर्स पसंद नहीं है क्लोथ्स पे, बेड पे, तो आपको इन dog ब्रीड के साथ नहीं जाना चाहिए। अगर दूसरे dog ब्रीड आते हैं, जैसे डालमेशियन ले लिया एग्जांपल के लिए, ऐसे अलग अलग dog ब्रीड होते हैं जिनका कोट काफ़ी शॉर्ट होता है, उनके हेयर फॉल्स की प्रॉब्लम नहीं होती। तो अगर आप लेने वाले हो dog ब्रीड तो इस पॉइंट को ज़रूर से याद रखें। If you are a busy owner, अगर आप एक बिजी ओनर हो जो ज़्यादातर वर्क करते रहते हो, बाहर रहते हो ट्रिप के लिए, तो इस सिचुएशन में आपके लिए dog ब्रीड सही नहीं रहेगा, क्योंकि dog ब्रीड को कॉन्स्टेंटली अटेंशन की ज़रूरत होती है। ये dog ब्रीड ऐसे नहीं होते कि इन्हें आप दो चार दिन ऐसे ही छोड़ के चले जाओ और वो रह लेंगे। नहीं, dog ब्रीड को प्रॉपर अटेंशन, उनके साथ टाइम स्पेंड करना, इवन उनके साथ खेलना काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस टाइम लगता है उन्हें। तो अगर आप ज़्यादा बिजी रहते हो वर्क से रिलेटेड, घर में भी उसे टाइम नहीं दे पाओगे तो dog ब्रीड के साथ ना जाए। सोशलाइज एंड ट्रेनिंग, अगर आपने dog ब्रीड लेने का सोच लिया है या लेने वाले हो या है आपके पास, तो याद रहे उनकी सोशलाइजेशन और ट्रेनिंग देने के लिए आपको तैयार रहना होगा। जितनी अच्छी सोशलाइजेशन और ट्रेनिंग कराओगे उतने ही बेनिफिट आपको मिलेंगे। वो आपकी बात मानेगा, सोशलाइजेशन के चलते किसी को वो डायरेक्ट अटैक नहीं करेगा, बार्किंग नहीं करेगा ज़्यादा। और थोड़ी सी गार्डिंग वाले dog ब्रीड लोगे तो वो स्किल्स देखने को मिलेगी, लेकिन प्रॉपर ट्रेनिंग से वो सॉल्व हो सकता है। तो याद रहे, dog ब्रीड ले रहे हो तो उसकी सोशलाइजेशन एंड ट्रेनिंग पे ज़रूर ध्यान देना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आपको dog ब्रीड लेने से पहले या लेने के बाद भी याद रखनी चाहिए, जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, आपके dog ब्रीड को भी हेल्पफुल रहेगी, उनकी हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छी रहेगी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो अभी से एक लाइक कर दीजिए और कमेंट भी आप नहीं करते कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.